Hello friends, welcome to my channel Dev gk tricks. Friends, यहाँ पर हम लोग भारतीय संविधान व राज्य व्यवस्था का ये मास्टर वीडियो है। अगर इससे पहले आपने ना भी पढ़ा होगा भारतीय संविधान व राज्य व्यवस्था, तो अगर इस वीडियो को आप पूरा देखते हैं तो आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे एग्जाम में। तो फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आपने अभी तक हमें Un academy पर फॉलो नहीं किया है तो Un academy पर फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आप Un academy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको हमारे द्वारा दिए गए कोर्सेज की वीडियो आसानी से मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, क्लिक करके फॉलो कर लीजिए। यहाँ पर मनोज कुमार का नाम सर्च करेंगे तो हमारे सारे वीडियो हिंदी जीके जीएस पर्यावरण के आपको मिलके मिल जाएंगे। यहाँ पर सभी कंपटीशन की हमारी तैयारी कराई जाती है, तो आप यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं। हम यहाँ भी एक एजुकेटर हैं, एक टीचर के एज हम वीडियो यहाँ भी बनाते हैं, तो आप यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं और पढ़ाई कर सकते हैं। किसी प्रकार की समस्या होती है तो आप मैसेज भी कर सकते हैं यहाँ पर। तो चलते हैं, यहाँ पर हम लोग मास्टर वीडियो को पढ़ने वाले हैं। काफ़ी क्वेश्चन है और काफ़ी महत्वपूर्ण है, जितने भी क्वेश्चन है हमारे सभी आए हुए हैं, तो आपको धैर्यता के साथ पूरे वीडियो को देखना है और इस पूरे वीडियो देखने के बाद आपको भारतीय संविधान संबंधी सभी समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय ने हाल ही में निजता को एक मौलिक अधिकार घोषित किया है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निजता को एक मौलिक अधिकार का घोषित कर दिया है? अर्थात हमारा यहाँ पर एक आर्टिकल है जो कि हमारा यहाँ पर डी नंबर है ट्वेंटी वन, ठीक है। तो निजता का अधिकार है, अर्थात हमारा आइडेंटिफिकेशन, अर्थात हमारा ट्वेंटी वन के तहत ही इसे रख दिया गया है। पहले इसे सातवां मूल अधिकार देने का दर्जा किया गया था, लेकिन यहाँ पर इसे ट्वेंटी वन के तहत इसे रखा गया है। देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है कि निजता के अधिकार को मौलिक अधिकार घोषित कर भारत के संविधान के अनुच्छेद ट्वेंटी वन में इसे समावेशित कर दिया गया है। आपको बहुत पूछा गया था जब ये क्वेश्चन बना था, आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा निकाय केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व के बंटवारे का सूत्र निर्धारित करने के लिए उत्तरदायी है? अर्थात हमारा जो राजस्व का निर्धारण करता है वो हमारा कौन करता है? तो देखते हैं इसका सही जवाब क्या होगा। तो आपका बी नंबर सही होगा, अर्थात वित्त आयोग है। यही हमारा राजस्व का हमारा बंटवारा करता है, जो कि हमारा केंद्र और राज्यों के बीच बंटवारा। नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को एक विधानसभा दी गई? तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पर ऑप्शन आ गए हैं चार और इसमें से कोई एक हमारा सही होगा। तो यहाँ पर हमारा कोई ऐसा ऑप्शन दिख नहीं रहा है, तो देखते हैं आंसर हमारा यहाँ पर क्या होगा। यहाँ पर है सिक्सटी नाइन, ठीक है, कौन सा हमारा है सिक्सटी नाइनवा संविधान संशोधन है और इसके तहत हमारे दिल्ली सरकार को एक विधानसभा का दर्जा भी प्रदान कर दिया गया था, आपको याद रख लेना है, ठीक है। सिक्सटी नाइन है, इसमें से दिल्ली और पुडुचेरी को भी दिया गया था। नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन हमारा है किस संविधान जो कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद को संविधान संशोधन की शक्ति दी गई है? अर्थात संविधान में संशोधन जो किया जाता है वो हमारा है तीन सौ अड़सठ के तहत। काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो अगर संविधान पढ़ रहे हैं तो आपको इस क्वेश्चन को जानना जरूरी है। तो यहाँ पर देख लिया है कि तीन सौ अड़सठ के तहत हमारा भारतीय संविधान को एडिट अर्थात संविधान संशोधन कर सकते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए आया है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल को विधानमंडल के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्याति करने की शक्ति, अर्थात कि जो राज्यपाल होता है तो राज्यपाल हमारे विधानमंडल में विश्रांति काल का अध्यादेश जारी कर सकता है, वो किस आर्टिकल के तहत? तो यहाँ पर देखते हैं आंसर डी नंबर आपका सही है, दो सौ तेरह के तहत कर सकता है, ठीक है, दो सौ तेरह के तहत होता है। जो कि राष्ट्रपति यहाँ पर करता है तो वो हमारा वन ट्वेंटी थ्री के तहत करता है, ठीक है, वन ट्वेंटी थ्री के तहत करता है। यहाँ पर देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत में प्रथम बार संसदीय सचिव का पद किस वर्ष सृजित किया गया था? अर्थात संसद शब्द हमारे जो निकल के आया था वो कब आया था? यहाँ पर आपका जवाब है उन्नीस सौ इक्यावन दिया गया है कि प्रथम बार संसदीय सचिव का पद, हमारा जो सचिव का पद है, ठीक है, तो सचिव का पद हमारा आया था उन्नीस सौ इक्यावन में, लेकिन हमारे जो चुनाव हुए थे वो हमारे बावन में हुए थे, ठीक है, बावन में हुए थे। तो हम कह सकते हैं कि लोकसभा हमारी हमारी कब आए थे, बावन में। तो यहाँ पर जो ये पद हमारा है सचिव का पद, वो हमारा उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम बार आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर है जो कि एक तरफ हमारा अनुच्छेद है, दूसरी तरफ राज्य है। तो तीन सौ इकहत्तर के का में नागालैंड, तीन सौ इकहत्तर के खा में असम, तीन सौ इकहत्तर के गा में हमारा मेघालय है, तीन सौ इकहत्तर के सी में हमारा कौन है, यहाँ पर घा में है हमारा आंध्र प्रदेश। तो यहाँ पर भाई जो तीन सौ इकहत्तर है ये मेघालय नहीं होगा, ये यहाँ पर हमारा मणिपुर होता है, ठीक है, क्या होता है भाई, मणिपुर होता है। देखते हैं यहाँ पर दिया गया है तीन सौ इकहत्तर के ग का जो संबंध है वो मणिपुर राज्य से है, ठीक है, मणिपुर राज्य से। नेक्स्ट देख लेते हैं कि लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या अर्थात कितनी सीटें आरक्षित की गई हैं। तो यहाँ पर चौरासी सीटें हैं जो कि हमारा लोकसभा में अनुसूचित जाति को उचित हमारे दे दी गई हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर सीटें दी गई हैं और सीटें में देख सकते हैं कि राज्य और हमारा राज्यसभा में स्थानों का आवंटन दिया गया है। तो यहाँ पर हमारा आंध्र प्रदेश में अठारह सीटें, उड़ीसा में दस सीटें, तमिलनाडु में अठारह और यहाँ पर महाराष्ट्र में उन्नीस। तो ये हमारा बिल्कुल गलत है। यहाँ पर देख सकते हैं उपरोक्त प्रश्न में विकल्प ए गलत है क्योंकि तेलंगाना राज्य से पूर्व आंध्र प्रदेश में अठारह सीटें राज्यसभा की थी लेकिन वर्तमान में नहीं है, ठीक है। तो वर्तमान में हमारी नहीं है सीटें, आपको कमेंट करके बताना है कि आंध्र प्रदेश में राज्यसभा की सीटें कितनी हैं, ठीक है। साथ में बताना है कि यूपी में जो राज्यसभा की सीटें हैं वो हमारी कितनी हैं और आंध्र प्रदेश में कितनी हैं। तो आपके क्वेश्चन पूछे भी जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि न्यायिक समीक्षा की धारणा कहाँ से ली गई है। हमने आपसे बताया था जब वीडियो एग्जाम की लाइव क्लासें दे रहे थे बोर्ड में, तो न्याय संबंधित जहाँ पर मिल जाए आपको क्या बताना है, यूएसए लगाना है, ठीक है। क्या लगाना है, यूएसए, अर्थात हमारा जितना भी न्याय संबंधित है सुप्रीम कोर्ट हो गया, ये हमारी सभी चीज़ होती हैं अमेरिका से ली गई हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान में संशोधन कौन करता है? तो संविधान में संशोधन कौन करता है भाई? यहाँ पर ऑप्शन है आपके पास चार, और सही जवाब क्या हो जाएगा? तो संविधान में संशोधन का अधिकार हमारा जो है वो संसद के पास है, संसद इसका संशोधन कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बारह नंबर कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में छः से चौदह आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा का अधिकार शामिल किया गया है? तो निःशुल्क शिक्षा का अधिकार हमारा कौन सा हो सकता है? ऑप्शन आपके पास आ गए हैं और इनमें से यहाँ पर दोनों को अच्छे से पढ़ना है। यहाँ पर दिया गया है हमारा कौन सा, ट्वेंटी वन का फर्स्ट दिया है, ठीक है, अर्थात छः से चौदह वर्ष के बच्चों के निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा अधिकार है। यहाँ पर अधिकार शब्द दिया है इसलिए हमारा ट्वेंटी वन का फर्स्ट हो गया। अगर यही कह देता कि छः से चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चे निःशुल्क शिक्षा पाने का अधिकारी होगा तो हमारा होगा हो जाता, अर्थात हमारा आर्टिकल पैंतालीस। लेकिन यहाँ पर अधिकार है और ये हमारे एक मौलिक अधिकार ट्वेंटी वन के तहत इसे जोड़ दिया गया है, जिसे छियासीवें संविधान संशोधन के तहत हमारा इसको एडिट किया गया था। और इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त की जो पदधारणा है वो अवधि हमारी क्या है? तो कितने साल का हमारा ये होता है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा आठ साल का होता है, जो कि हमारा उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त की अवधारणा होती है, अर्थात उनकी पदावधि होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन हमारे हैं यहाँ पर। संविधान की कुंजी किसे कहते हैं? संविधान की कुंजी किसे कहते हैं? और हमने बताया भी था, तो यहाँ पर संविधान की कुंजी किसे कहते हैं? तो संविधान की प्रस्तावना को कहते हैं, ठीक है। संविधान की प्रस्तावना को संविधान की आत्मा तथा न्यू या कुंजी कहते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं संविधान की प्रस्तावना को कहते हैं, ठीक है। अगला देखते हैं कि राष्ट्रीय गान को आधिकारिक मान्यता किस दिन मिली थी? तो जो राष्ट्रीय गान है तो ये हमारा कब मिला था भाई? तो हमारा दो दिन पहले था, छब्बीस जनवरी के दो दिन पहले मिला था। सही जवाब होगा आपका सी नंबर। चौबीस जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गान को आधिकारिक मान्यता दी गई थी। और इसे सबसे पहले क्वेश्चन ये पूछ लेता है कि राष्ट्रगान को सर्वप्रथम कहाँ गाया गया था? तो उन्नीस सौ की उन्नीस सौ ग्यारह में कोलकाता में अधिवेशन हुआ था, वहीं पर हमारा गाया गया था और रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसको लिखा है। तो यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन मिल सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में न्याय व्यवस्था का रूप कैसा है? तो भारत में भाई कैसी व्यवस्था है? अर्थात एकल नागरिकता है जो कि एकीकृत है। और अगर बात करें कि एकल नागरिकता ली कहाँ से गई है, तो ब्रिटेन से ली गई है। और दोहरी नागरिकता की बात करें तो दोहरी नागरिकता हमारे कहाँ से है? ये हमारे अमेरिका से है, ठीक है। लेकिन भारत में हमारा एकीकृत है, अर्थात एकल नागरिकता है। लेकिन जम्मू और कश्मीर में यहाँ पर हमारी दोहरी नागरिकता है, जो कि जम्मू कश्मीर 370 आर्टिकल के तहत आता है, आपको याद रख लेना है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन हमारा अगला है, पंचायत तथा नगर पालिका का चुनाव कौन संपन्न कराता है? जो पंचायत तथा नगर पालिका का चुनाव होता है वो कौन संपन्न कराता है? यहाँ पर ऑप्शन आ गए हैं चार, और सही जवाब क्या होगा इसका? देखो सभी क्वेश्चन हमारे यूपीपी में पूछे भी गए हैं, जितने भी क्वेश्चन हैं 2017-18 में पूछे गए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं डी नंबर हमारा है राज्य चुनाव आयोग, अर्थात हमारा पंचायत तथा नगर पालिका का जो चुनाव कराता है वो राज्य चुनाव आयोग कराता है। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं, आप देख पा रहे होंगे सभी क्वेश्चन हमारे आए हुए हैं और संभवतः है कि ये हमारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिल जाए। उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग में सर्वोच्च पदाधिकारी कौन होता है? तो उत्तर प्रदेश पुलिस विभाग में सर्वोच्च पदाधिकारी कौन होता है भाई? यहाँ पर ऑप्शन है आपके दो दिख रहे हैं, यहाँ पर दूसरा आ गया है अर्थात हमारे यहाँ पर डीजीपी होता है। कौन होता है? उत्तर प्रदेश का सर्वोच्च पदाधिकारी होता है डीजीपी होता है, ठीक है, डीजीपी होता है, आपका बी नंबर सही होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, क्वेश्चन कह रहा है कि न्यायालय द्वारा प्राप्त मृत्युदंड की सज़ा को कौन माफ़ कर सकता है? तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर दिया है न्यायालय द्वारा जो सज़ा दी जाती है उसको सज़ा माफ़ कौन कर सकता है? तो यहाँ पर आपका सही जवाब होगा राष्ट्रपति। अब राष्ट्रपति से बात ये होता है, ऐसा नहीं है कि आ, मतलब कि उसने कोई कार्य ऐसा कोई गुनाह नहीं किया है फिर भी उसको दंड मिले, अर्थात ये होता है कि अगर उसने दंड किया है तो उसको मिलेगी, लेकिन यहाँ पर सज़ा उसी उद्देश्य में माफ़ की जाएगी जब उसका वेरिफिकेशन करा लिया जाएगा। अगर वो वास्तविक में है, अगर दंड किया है तो उसको सज़ा मिलेगी, माफ़ नहीं किया जाएगा, लेकिन किसी कारणवश उसे गलत ठहराया गया है तो उसे राष्ट्रपति माफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर भारत के संविधान के निर्माण में संविधान सभा की मदद करने वाले दो लोक सेवक निम्नलिखित में से कौन थे? तो यहाँ पर देख सकते हैं कि संविधान के निर्माण में कौन-कौन शामिल थे। तो यहाँ पर आपका जवाब होगा B N Rao, B N Rao तथा एस एन मुखर्जी, ठीक है, ये दोनों लोग हैं जिन्होंने संविधान में काफ़ी हेल्प किया है। अगला देख लेते हैं यहाँ पर, जो कि अगला क्वेश्चन हमारा है कि संविधान सभा के किस सदस्य ने यह समाधान प्रस्तावित किया कि भारत का राष्ट्रीय ध्वज समान अनुपात, ठीक है, राष्ट्रीय ध्वज समान अनुपात में केसरी, सफ़ेद व गहरे हरे रंग का क्षैतिज तिरंगा होगा। इसमें बीच में हरे रंग की जो नीले रंग का चक्र होता है, ये किसने कहा था भाई? तो सी जवाब होगा राजेंद्र प्रसाद ने। लेकिन राजेंद्र प्रसाद को यहाँ पर ये नहीं कहा जाएगा कि मूल रूप से इन्होंने तैयार किया, बस इन्होंने अपना मत दिया था। लेकिन यहाँ पर पिंगल वेंकैया है, इन्होंने इस झंडे का प्रारूप जो कि हमारा है डिजाइन हमारा तैयार किया था। पूछ लेता है कि जो झंडा है इसका प्रारूप अर्थात हमारे रूप से किसने तैयार किया था, तो पिंगल वेंकैया इन्होंने ही तैयार किया था। नेक्स्ट लिखते हैं क्वेश्चन, भारत की संसद के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तो यहाँ पर देखते हैं क्या नहीं सही है भाई। तो यहाँ पर ऑप्शन आ गए हैं चार, और इनमें से पूछ रहा है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा में संसद बना बनती है।
यहाँ पर सही है ये बात है, लोकसभा में मनोनीत सदस्य नहीं होते हैं तो बिल्कुल गलत बात है। लोकसभा में मनोनीत सदस्य होते हैं, दो हमारे एंग्लो इंडियन होते हैं, तो आपका हमारा यही गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका देख सकते हैं कि बी नंबर आपका सही किया गया है, अर्थात हमारा बी गलत है क्योंकि लोकसभा में भी राष्ट्रपति मनोनीत द्वारा दो सदस्य होते हैं जो कि हमारे कौन होते हैं, एंग्लो इंडियन होते हैं। नेक्स्ट देखते रहते हैं क्वेश्चन हमारा अगला कह रहा है, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग सकता है, अर्थात पत्र लिखकर। तो सर्वोच्च न्यायालय का अगर न्यायाधीश अपना पद त्यागना चाहता है तो वो अपना जो पत्र होगा अर्थात त्याग पत्र होगा वो किसे देगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो मनोनीत करता है उसी को त्याग पत्र देंगे, तो यहाँ पर बी नंबर आपका सही हो जाएगा। अर्थात राष्ट्रपति को यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय के हमारे न्यायाधीश अपना पद जो कि त्यागपत्र दे सकते हैं। यहाँ पर भारतीय संविधान के अनुच्छेद देख सकते हैं कि 124 के अंतर्गत हमारा सर्वोच्च न्यायालय को बताया गया है। और सर्वोच्च न्यायालय के जो हमारे न्यायाधीश होते हैं, वो बात करें कितने होते हैं, तीस प्लस वन होते हैं, ठीक है, तीस प्लस वन होते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख सकते हैं कि निर्वाचन आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है। जो हमारा निर्वाचन आयुक्त होता है उसको किस तरीके से हटा सकते हैं या हमारे कौन हटा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे ऐसा कोई ऑप्शन दिख नहीं रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की भांति केवल महाभियोग द्वारा ही हटाया जा सकता है। और वहीं चुनाव आयुक्तों को जो हमारे होते हैं, देखो चुनाव आयोग में हमारे जो होते हैं एक प्लस दो होते हैं, एक हमारा मुख्य होता है, दो हमारे उसके सदस्य होते हैं। तो वहीं जो हमारे इसको तो महाभियोग से हटा दिया जो सिंगल है, जो दो हमारे हैं मतलब और अदर भी हो सकते हैं, तो वहीं चुनाव आयुक्तों को मुख्य चुनाव आयुक्त की सिफारिश पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। आपको यह देख लेना है, डायरेक्ट नहीं हटाए जाएँगे, लेकिन महाभियोग नहीं लगाया जाएगा, ठीक है, इन पर महाभियोग दोनों पर नहीं लगाया जाएगा, लेकिन मुख्य चुनाव पर लगाया जाएगा। और आपको कमेंट करके बताना है कि मुख्य चुनाव आयुक्त वर्तमान में कौन है। अगर आप पेपर देने जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है। अगर आपको ये हमारा नहीं पता है कि वर्तमान में कौन क्या है, तो हमने ट्रिक बनाया है सभी की, तो आप आसानी से ट्रिक दे सकते हैं। हमारे टेलीग्राम से आप जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम पे आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से आप कब कौन क्या है इसकी ट्रिक आप जान जाएंगे। सभी क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर ऑप्शन आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा देख सकते हैं कि सी नंबर आपका संपत्ति का अधिकार, ये अब हमारा मौलिक अधिकार नहीं रह गया है, ये हमारा विधिक अधिकार या कानूनी अधिकार कहलाया जाएगा। अगला है कि उत्तराखंड विधानसभा में अनुसूचित जनजाति हेतु कितनी सीटें हैं। तो अनुसूचित जनजाति के बारे में यहाँ पर कह रहा है उत्तराखंड की, तो कितनी सीटें हैं भाई? तो यहाँ पर बी नंबर आपका सही है, पाँच सीटें हैं। कितनी सीटें हैं भाई? पाँच सीटें हैं उत्तराखंड में। अगला है कि उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड कब हुआ था? तो यहाँ पर ऑप्शन आ गए हैं आपके पास। तो एक जनवरी 2007 को यहाँ पर उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड हो गया। और बात ये होता है कि उत्तराखंड कब अलग हुआ था, तो 9 नवंबर सन 2000 को अलग हुआ था और हमारे यूपी के तेरह डिस्ट्रिक्ट को काटकर बनाया गया था।
अगला क्वेश्चन हमारा है, राज्यसभा का सभापतित्व कौन करता है? तो राज्यसभा का सभापतित्व कौन करता है भाई? इसका सही जवाब होगा आपका सी नंबर, अर्थात उपराष्ट्रपति करते हैं, ठीक है, उपराष्ट्रपति करते हैं। यहाँ पर सभापति कौन होते हैं? उपराष्ट्रपति होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर दे दिया गया है, देखो इसको बारे में अगर नहीं जानते हैं तो भारत की संसद का निर्माण लोकसभा, राज्यसभा व राष्ट्रपति करते हैं। इसमें राज्यसभा को उच्च सदन एवं लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है। राज्यसभा का सभापति भारत का उपराष्ट्रपति तथा राज्यसभा के सभापति की अनुपस्थिति में इसका कार्य संचालन उपसमिति करता है। उपराष्ट्रपति को राज्यसभा का पदेन सभापति भी कहते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, भारत की विभाजन के लिए तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस की योजना को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा यह आ गया है, अर्थात हमारा जो भारत विभाजन हुआ था तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था, तो इस योजना को क्या कहते हैं? तो ये हमारा सही जवाब हमारा क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन होगा ए नंबर, अर्थात माउंटबेटन योजना के तहत हमारा ये अलग हुआ था भारत। तो यहाँ पर देखते हैं कब अलग हुआ था, क्या क्वेश्चन हमको मिल सकते हैं। लॉर्ड माउंटबेटन ने मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में लॉर्ड वेवेल के स्थान पर कार्यभार संभाला। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन प्लान की घोषणा की गई, जिसमें भारत विभाजन की योजना की थी। चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को इटली द्वारा भारतीय स्वतंत्रता विधेयक ब्रिटिश संसद में प्रस्तुत किया गया। अगला देख लेते हैं, भारतीय संविधान का हृदय निम्नलिखित में से किसे कहा गया है? यहाँ पर ऑप्शन है आपके पास चार। अगर आपने लाइव क्लास लिया होगा तो आपको ये चीज़ें छोटी छोटी जरूर आ गई होंगी पॉलिटी में, हमने लाइव क्लास दिया था। तो यहाँ पर संवैधानिक उपचारों का अधिकार, अर्थात तो भारतीय संविधान की जो हृदय है तो हमारा वो हमारा संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, अर्थात आर्टिकल बत्तीस है। क्वेश्चन ये होता है कि भारतीय संविधान की आत्मा तथा नींव किसे बोलते हैं, तो प्रस्तावना को। लेकिन अगर पूछा है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार भारतीय संविधान की आत्मा तथा हृदय किसे कहते हैं, तो यहाँ पर आर्टिकल बत्तीस होगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि हमारे एक मौलिक अधिकार है। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन हमारा अगला दिया गया है कि राज्यों में राष्ट्रपति शासन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत लगता है। तो ये हमारा ऑप्शन आपके पास आ गया है। और राष्ट्रपति शासन हमारा राज्यों में किसमें लगता है, तो यहाँ पर आपको बता दें अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत लगता है। तो ये तीन सौ छप्पन के तहत लगता है। इसमें होता क्या है, तो राज्य के राज्यपाल से प्रतिवेदन मिलने पर या किसी अन्य तरह से राष्ट्रपति को समाधान हो जाए कि उस राज्य का शासन संविधान के अनुबंधों के अनुसार नहीं चलाया जा रहा है, तो राष्ट्रपति उद्घोषणा कर कर उस राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा सकता है। अगला क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, यह कौन बताता है। तो यहाँ पर देखते हैं हमारा जो लोकसभा अध्यक्ष होते हैं वही बताएंगे कि कोई भी विधेयक धन विधेयक है या हमारा मतलब दूसरा कोई भी अदर विधेयक है। तो यहाँ पर धन विधेयक के बारे में जो भी हमारा बताता है, निर्णय देता है, वो हमारा लोकसभा अध्यक्ष देता है। आपको कमेंट करके बताना है कि लोकसभा के अध्यक्ष वर्तमान में कौन है, ठीक है, आपको कमेंट करके बताना है। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो इतना आपको नॉलेज होना ही चाहिए। तो यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन हमारा है कि भारतीय प्रशासनिक ढांचा का मॉडल निम्नलिखित में से किस देश से लिया गया है। तो हमारा जो भारतीय प्रशासनिक ढांचा है अर्थात वो कहाँ से लिया गया है, तो यहाँ पर देखते हैं डी नंबर हमारा दिया गया है कनाडा से। अर्थात हमारा भारतीय संविधान में जो मजबूती है वो केंद्रीय सरकार की संघीय व्यवस्था को कनाडा को संविधान से लिया गया है। कनाडा के संविधान में संघीय व्यवस्था के साथ साथ मजबूत केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था का भी प्रावधान किया गया है। अगला देख लेते हैं कि वर्ष 2005 में सूचना के अधिकार की परिपाटी में अग्रणी व्यक्ति कौन थे। तो यहाँ पर अग्रणी व्यक्ति हमारे कौन थे, तो डी नंबर होगा अरुणा राय, ठीक है, अरुणा राय। तो यहाँ पर देखते हैं अरुणा राय ने सन 2005 में सूचना का अधिकार को परिपाटी में लाने के लिए बहुत प्रयत्न किया था, जिसके फलस्वरूप सूचना के अधिकार को विधेय पारित किया गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दिया है कि राज्यपाल गवर्नर का शपथ ग्रहण कौन करवाता है। तो जो राज्यपाल गवर्नर जो होते हैं उनका शपथ ग्रहण कौन कराते हैं भाई, तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा आ गया है और यहाँ पर सही जवाब होगा सी नंबर, अर्थात तो उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। यहाँ पर राज्यपाल की बात किया है तो उच्च न्यायालय के हैं, लेकिन अगर राष्ट्रपति की बात करता है तो उच्चतम न्यायालय के हमारे हो जाते हैं न्यायाधीश। यहाँ पर राज्यपाल जो होते हैं तो राज्यपाल की हमारी जो कह सकते हैं कि राज्यपाल को शपथ ग्रहण हमारे इसने दिला दिया, लेकिन नियुक्ति कौन करते हैं, हमारे राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं, राष्ट्रपति करते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन हमारा अगला है कि भारतीय संविधान का कौन सा स्तंभ उसका अंतिम व्याख्याता है। अर्थात तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन हमारा आ गया है न्यायपालिका, अर्थात संविधान का जो आ, कह सकते हैं कि रक्षक होता है या भारतीय संविधान का अंतिम जो हमारा व्याख्याता होता है तो वो हमारा अंतिम निर्णय हमारा न्यायपालिका की तरफ से होता है, वही हमारी अंतिम न्याय मान्य भी होता है। अगला क्वेश्चन है कि कौन से संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने पंचायतों को संवैधानिक मान्यता दी थी। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा आपको सात। यहाँ पर मान्यता किसके तहत दिया गया था, यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारे तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत ही हमारे जो कि पंचायत के बारे में दिया गया है, ठीक है, वहाँ पर पंचायत के बारे में दिया गया जो कि हमारे ग्राम पंचायत है। और वहीं पर चौहत्तरवां हमारा जो नगर पालिका संबंधित होता है चौहत्तरवें में बताया गया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, यहाँ पर दिया गया है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जम्मू और कश्मीर राज्य के संबंध में अस्थायी उपबंध दिए गए हैं। तो जम्मू कश्मीर के बारे में हमने आपको बताया था कि अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर को बताया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा या अध्यादेश किसी निजी व्यक्ति के विरुद्ध जारी किया या किए जा सकते हैं। तो ये किसके विरुद्ध किए जा सकते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन आपके पास हैं। और देखते हैं यहाँ पर ये जवाब होगा केवल यहाँ पर थर्ड नंबर है बंदी प्रत्यक्षीकरण, ठीक है, बंदी प्रत्यक्षीकरण के तहत अध्यादेश किसी भी निजी व्यक्ति के विरुद्ध जारी किया जा सकता है।
अगला है कि भारत में जो अदालतें होती हैं वो कितने प्रकार की हैं? तो कई स्तर में होती हैं तो यहाँ पर बी नंबर होगा, तीन स्तर की अदालतें हैं, ठीक है, तीन स्तर की अदालतें हमारी मुख्यतः होती हैं, ठीक है, मुख्यतः होती हैं। और वैसे तो हमारी देखा जाए तो पाँच प्रकार की, ठीक है, लेकिन मुख्यतः हमारी कितनी होगी यहाँ पर? तीन प्रकार की हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम में पंचायतों को संवैधानिक मान्यता प्राप्त करने के लिए सम्मिलित किया था। तो हमने यहाँ पर अभी पढ़ा था तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा भाग हमारा, जो कि हमारा ग्यारह नंबर है। और ग्यारहवां हमारा गाँव से संबंधित है, अर्थात गाँव के लिए हमारी ग्राम पंचायतें होती हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि भारत में केंद्रीय मंत्रियों को गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? तो केंद्रीय, जो केंद्रीय मंत्री होती हैं उनकी गोपनीयता की शपथ कौन दिलाएगा है? हमारा भारत का राष्ट्रपति होता है। तो वो प्रधानमंत्री से सलाह लेता है और सलाह लेने के बाद भारत के राष्ट्रपति को वहाँ पर नियुक्ति करता है, ठीक है, भारत का राष्ट्रपति नियुक्त करता है मंत्रियों को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि राष्ट्रीय आपातकाल के राज्य के विषयों पर संसद द्वारा बनाए गए कानून आपातकाल की समाप्ति के पश्चात कितने समय बाद निष्क्रिय हो जाते हैं तथा प्रवृत्ति में नहीं रहते हैं? तो यहाँ पर हमारा सही जवाब होगा जो कि हमारा सी नंबर, ए नम, बी नंबर होगा, जो कि छः माह होगा, ठीक है, बी नंबर होगा, छः माह होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे लिए आ गया है कि निम्नलिखित में से कौन से यह भारतीय संविधान का एकात्मक विशेषाधिकार है? तो एकात्मक विशेषाधिकार है, यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा कौन है, तो यहाँ पर फर्स्ट सेकंड थर्ड अर्थात हमारा डी नंबर सही होगा कि राज्य तथा केंद्र के लिए एक संविधान हो, एकल नागरिकता है, एकीकृत न्यायपालिका भी है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ गया है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 360 किसे वित्तीय आपातकाल की घोषणा करने का अधिकार देता है? तो वित्तीय आपातकाल जो घोषणा करने का अधिकार देता है तो हमारा भारत के राष्ट्रपति होते हैं, वही घोषणा कर सकते हैं वित्तीय संबंधित अधिकार, जो कि हमारा आर्टिकल कितना है, 360 है। राष्ट्रपति को हमारे तीन प्रकार के अधिकार प्राप्त होते हैं, अर्थात हमारा राष्ट्रपति शासन जो कि तीन सौ बावन के तहत होता है, जो का राज्य में हमारा लगता है राष्ट्रपति शासन वो तीन सौ हमारे छप्पन होता है, और अगर वित्तीय आपातकाल की बात करें तो 360 होता है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 80 के अनुसार राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या 250 हो सकती है। इन 250 सदस्यों में से कितने राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों में प्रतिनिधि होते हैं? यहाँ पर ऑप्शन हमारा है तीन सौ, दो सौ अड़तीस है। तो मैक्सिमम की बात किया था, अर्थात मैक्सिमम हमारे हैं तो मैक्सिमम के अकॉर्डिंग हमारे दो सौ तैंतीस हो, दो सौ अड़तीस होते हैं, ठीक है, दो सौ अड़तीस होते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं अगला क्वेश्चन कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य को संवैधानिक उपबंधों के अनुसार न चला पाने के आधार पर आपातकाल घोषित किया जाता है। तो आपातकाल हमने बताया घोषित किया जाता है, तो सी नंबर अनुच्छेद हमारा कौन सा यहाँ पर तीन सौ छप्पन के तहत होता है, जिसे आपातकाल घोषित करते हैं। जब कोई राज्य, जब कोई हमारा प्रधान मुख्यमंत्री अगर कार्य सही से नहीं करता है तब यह होता है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक मुख्यतः मौलिक अधिकारों से संबंधित है, जो कि भारतीय संविधान के जो मुख्यतः हमारे हैं तो ये मौलिक अधिकार हैं।
तीन किस भाग में दिए गए हैं? तो भाग तीन में हमारे मौलिक अधिकारों को दिया गया है, जो आर्टिकल बारह से हमारे पैंतीस तक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के बाईस भागों में से जो संविधान के गठन के समय थे, उनमें से हटाया गया एकमात्र हमारा कौन सा भाग है? तो यहाँ पर सी नंबर सही होगा आपका, जो कि भाग हमारा सात है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि भारत का संविधान बजट को किस रूप में दर्शाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन आ गए हैं और ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही होगा वार्षिक वित्तीय विवरण। यहाँ पर बात यह होती है कि भारतीय संविधान में बजट शब्द को कहीं पर नहीं बताया गया है, तो आपको कमेंट करके बताना है कि जो वार्षिक वित्तीय विवरण होता है उसको किस आर्टिकल के तहत ही हम लोग लागू करते हैं। तो आपको ये कमेंट है, आपके लिए चैलेंज क्वेश्चन है। आपको जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं तो आप सभी को जवाब देना है, साथ में इस चैलेंज क्वेश्चन का जवाब देना है कि वार्षिक वित्तीय विवरण जो दिया गया है वो हमारे किस जो आर्टिकल के तहत दिया गया है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक भी कीजिए, साथ में हमारे चैनल में अगर नए हैं तो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपको हमारे चैनल पर लाइव क्लासें दी जाती हैं और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम नंबर से जुड़ सकते हैं। वहाँ पर आपको UP special, UP current affair सभी हमारे यहाँ पर हिंदी के सभी वीडियो भी पा सकते हैं। साथ में हमारे जितने भी नोट्स हैं सभी हमारे पा सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।